हेलो स्टूडेंट, आज हमारी थर्ड क्लास है। थर्ड क्लास में हम क्या सीखेंगे सर? ये है जीरो थ्री। आज हम बात करेंगे मार्जिन ऑफ सेफ्टी की। पहले हम समझ लेते हैं कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होता है। सबसे पहले मैं बात करूं मार्जिन, तो मार्जिन इज इक्वल टू होता है प्रॉफिट। मैं समझा रहा हूं अभी कि मार्जिन बोलते हैं ना, कितना मार्जिन लेके चलोगे, मार्कअप लेके चलोगे, तो प्रॉफिट का हिस्सा होता है। और जो ब्रेक इवन पॉइंट वाला जो सेल होता है ना, ब्रेक इवन पॉइंट वाला जो सेल होता है, इस सेल्स पे हमारा प्रॉफिट नहीं होता। इस चीज को समझ ले रखा है हमने कि सर ब्रेक इवन पॉइंट वो लेवल है जहां पे हमारा फिक्स कॉस्ट कवर हो सकता है, सारे खर्चे कवर हो सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट नहीं हो सकता। लेकिन मार्जिन ऑफ सेफ्टी का अगर हम बात करें, मार्जिन का मतलब होता है प्रॉफिट, यानी अब हमें वो सेल्स बताना है जिसमें हमें प्रॉफिट प्रॉफिट नजर आए। हमें वो सेल्स बताना है जिसमें प्रॉफिट प्रॉफिट नजर आए। तो सर अगर मैं बताऊं कि मेरा break even, break even sales मेरा दस लाख है, तो इसमें तो प्रॉफिट हो ही नहीं सकता। और मैंने बोला नॉर्मल मेरा सेल्स जो है वो बारह लाख है, तो इसका मतलब सर दो लाख रुपए का वो सेल है यहाँ पे जिस सेल्स के ऊपर आपको प्रॉफिट होगा। इसी को यहीं से कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी। यहीं से कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो सर मार्जिन ऑफ सेफ्टी के अगर हम ध्यान से देखें तो मैंने फॉर्मूला लिखा हुआ है, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। पहले जो चीज़ें करी हैं वो तो क्वेश्चन किया ही था। तो सर मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूले की हम बात करते हैं तो कहता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी, इसको एम एस बोलूंगा मैं शॉर्टकट में, इसको ना अब एम एस बोल दिया करूंगा, एम डॉट एस, ठीक है। तो सर मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होता है हमारा? एक्चुअल सेल्स, जितना हमारा सेल्स हुआ है माइनस में ब्रेक इवन सेल्स। मेरा बारह लाख का सेल्स हुआ है, उसमें दस लाख ब्रेक इवन सेल्स है, तो माइनस करोगे तो जो दो लाख बचा उसके ऊपर हमें मार्जिन मिलने वाला है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी का मतलब। दूसरा फॉर्मूला ये हो सकता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी का, प्रॉफिट अपॉन में पीवी रेशियो। पीवी रेशियो का मतलब वो प्रॉफिट इनटू में हंड्रेड होगा, प्रॉफिट अपॉन में पीवी रेशियो इनटू में हंड्रेड। आप सभी को मैं कहना चाहूंगा कि एक पेज तो फॉर्मूला का रखिएगा, वहां जैसे जैसे फॉर्मूला लिखता जाऊंगा एड ऑन करते जाइएगा, ठीक है ना। कई बार यहां पे आपसे पूछा जा सकता है कि पीवी रेशियो क्या होगा, पीवी रेशियो, तो हम क्या करेंगे पीवी रेशियो निकालने के लिए, आप इसको क्या करोगे, यहाँ से डिवाइड कर दोगे या इसको इधर ले जाओगे फिर इसको इधर ले जाओगे, है ना, आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो होता है। तो उस सिचुएशन में क्या होगा, पीवी रेशियो को निकालने के लिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यानी हो जाएगा प्रॉफिट अपॉन में एमएस, मार्जिन ऑफ सेफ्टी। अगर आपसे प्रॉफिट पूछ लिया जाए तो क्या निकालोगे प्रॉफिट रेशियो में, प्रॉफिट पूछ लिया जाए तो प्रॉफिट क्या होगा हमारा, मार्जिन ऑफ सेफ्टी इनटू में pvr, पीवी रेशियो। सिंपल सा फॉर्मूला बन गया। तो आइए हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे और फिर देखेंगे, ठीक है ना। अब काफी बच्चों का डाउट हो सकता है सर ये जो हम चैप्टर कर रहे हैं हमें तो समझ नहीं आ रहा, तो आपको प्रैक्टिस से आएगा ये। काफी सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ना तब आपको भी क्लियरिटी होती जाएगी। चलिए एक क्वेश्चन आपके सामने है, प्रॉपर विजुअल होगा आपको। चलिए सर क्वेश्चन आपके सामने है, नहीं दिख रहा, नाउ क्लियर। क्वेश्चन में क्या कहता है, कहता है calculate margin of safety, MS निकालना है, each of the following independently, her case के अलग। पहले केस में कहता है sir case number one, case number one break even point, break even point, मैं क्वेश्चन भी लिख रहा हूं हालांकि सामने है, forty percent, break even point forty percent है, एंड एक्चुअल सेल्स कहता है हमारा, एक्चुअल सेल्स कह रहा है यहां पे हमारा चालीस हजार का। हमें निकालना क्या है यहां पे सर, निकालना हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, क्वेश्चन मार्क ये है। तो कहता है इसका मतलब है जो भी हम सेल्स करेंगे ना उसका चालीस परसेंट तो ब्रेक इवन ही पॉइंट होगा हमारा, जो भी सेल करेंगे उसका चालीस परसेंट तो ब्रेक इवन ही पॉइंट होगा। तो सर सिंपल सी बात है, ब्रेक इवन सेल्स अगर मैं आपसे निकलवाऊं, break even sales, break even sales, तो आपका जवाब होगा सर चालीस हजार। इसको मल्टीप्लाई फोर्टी परसेंट से करोगे तो मतलब सर सोलह हजार रुपये ब्रेक इवन क्या है हमारा सेल। और एक्चुअल सेल्स आपका है तो एमएस का फॉर्मूला अप्लाई करिए, MS is equal to एक्चुअल सेल्स माइनस में ब्रेक इवन सेल्स। सर क्या आएगा? चालीस हजार माइनस में सोलह हजार, रिजल्ट इज चौबीस हजार। कोई डाउट? फर्स्ट केस डन। चलिए सर अब सेकंड केस पे चलते हैं। केस नंबर टू, क्वेश्चन में कहता है एक्चुअल सेल्स हमारा ये है और break even point in terms of unit दे दिया इसने। <clears throat> ब्रेक इवन पॉइंट क्या दे रहा है हमें? <clears throat> पच्चीस हजार, ब्रेक इवन पॉइंट पच्चीस हजार, और ये दे दिया इसने यूनिट, और सेल्स हमें दे दिया यहाँ पे क्या, वो भी यूनिट में। तो पूछा गया दोनों चीजें यूनिट में है, एक्चुअल चालीस और ये यूनिट, तो यूनिट में निकाल देंगे हम margin of safety. Margin of safety is equal to, sir margin of safety क्या, एक्चुअल सेल्स माइनस में break even, break even unit कह लो, हाँ सॉरी ब्रेक इवन पॉइंट कह लो, यूनिट में चलेगा दोनों। सिंपल सी बात है सर, चालीस हज़ार यूनिट माइनस में पच्चीस हज़ार यूनिट, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, यूनिट में आंसर दे दिया हमने, पंद्रह हज़ार यूनिट हमारा मार्जिन ऑफ सेल्स है। इसका मतलब सर ये भी हो सकता है। Case number three, case number three देखिए, कहता है सर ब्रेक इवन पॉइंट हमारा है सेवेंटी फाइव परसेंट, हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकालना है। ब्रेक इवन पॉइंट कितना दे दिया हमारा, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो सर अगर मैं बोलूं सिंपल सी बात, मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होता है हमारा, और एक्चुअल सेल्स की मैं बात करूं, वैसे ब्रेक इवन सेल्स मैंने फॉर्मूला पीछे लिखवाया भी है, कोई बात नहीं। अब मैं बोलता हूं एक्चुअल सेल्स, एक्चुअल सेल्स क्या होता है आप बताइए। जो एक्चुअल सेल्स है उसमें दोनों चीजें जुड़ा हुआ है, ब्रेक इवन भी, यानी सर इसके अंदर ब्रेक इवन पॉइंट भी है और मार्जिन ऑफ सेफ्टी, एमओएस भी बोल देते हैं, मैं एमएस लिख देता हूं, ठीक है। कैसे सर एक्चुअल सेल्स में दोनों कैसे? फॉर एग्जांपल देखिए, इससे पहले वाला आपका चालीस हजार रुपये का था ना, तो आपने बोला सर इसमें से पच्चीस हजार तो ब्रेक इवन पॉइंट है और बाकी आपका पंद्रह हजार एम एस है, क्योंकि निकाला ना हमने पंद्रह हजार एम एस है और एक ब्रेक इवन पॉइंट है।
ठीक है, यानी अगर आपको सेल्स में से ब्रेक इवन पॉइंट पता चल जाए तो बचा हुआ पार्ट मार्जिन ऑफ सेफ्टी है। सेल्स में से आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी पता चल जाए तो बचा हुआ पॉइंट ब्रेक इवन पॉइंट है। क्वेश्चन ने कहा जी पिछहत्तर परसेंट, और ये कितने परसेंट के बराबर होगा? हंड्रेड परसेंट। क्वेश्चन ने कहा पिछहत्तर परसेंट ब्रेक इवन पॉइंट है, तो सर ये तो हंड्रेड परसेंट के बराबर है। अगर पिछहत्तर परसेंट ब्रेक इवन पॉइंट है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी 25% के बराबर होगा। कोई परेशानी? ये सिंपली हमने निकाल दिया। फॉर्मूला अगर आप बोलोगे सर फॉर्मूला लिख दो तो मैं लिख देता हूं। Margin of safety is equal to actual या फिर हंड्रेड माइनस में ब्रेक इवन पॉइंट का परसेंटेज। लो जी फॉर्मूला भी बन गया हमारा, ठीक है ना। ये क्या बन गया हमारा? फॉर्मूला बन गया। चलिए सर तीन केसेस हो गए हमारे, चौथे केसेस पे चलते हैं। Case number four, case number four. Sir case number four में क्या कहता है? पीवी रेशो 40% और प्रॉफिट पैंतीस हजार। तो फॉर्मूले को याद करिए, पीवी रेशो दे दे और प्रॉफिट दे दे तो एमएस निकल सकता है। तो बड़ी सिंपल सी बात है, तो एमएस का फॉर्मूला हो गया sir profit divided by pvr, PV ratio into में हंड्रेड। तो सर फॉर्मूला ही फॉर्मूला लगाना है, प्रॉफिट पैंतीस हजार डिवाइडेड बाय पीवी रेशो कितने फोर्टी और इनटू में हंड्रेड। तो सर ये आ जाएगा हमारा पैंतीस हजार divided by point four, eighty seven thousand five hundred, eighty seven thousand five hundred. Okay चलिए केस नंबर चार करके दिखाते हैं इधर की साइड। केस नंबर चार तो हो गया, लास्ट केस, केस नंबर पांच कहता है कंट्रीब्यूशन जो है हमारा पर यूनिट बीस रुपए और प्रॉफिट हमारा कितना है हमारा पंद्रह हजार। सर आप एक चीज देखिए, ध्यान दीजिएगा, एक चीज देखिए, अगर मैंने कहा कि सौ रुपए का कोई सामान है और इसमें से ट्वेंटी एटी रुपीस का, सौ रुपए का कोई सामान है, इसमें से एटी रुपीस का वेरिएबल कॉस्ट है, तो आप बोल देते हो सर ये क्या है हमारा कंट्रीब्यूशन, कितना है कंट्रीब्यूशन ट्वेंटी। इसका अगर मैं पीवी रेशो निकालूं तो फॉर्मूला होगा कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय आपका सेल्स इनटू में हंड्रेड। pvr का फॉर्मूला बता रहा हूं मैं, तो सौ डिवाइडेड बाय आप करने वाले हो, नहीं सौ क्यों, आप करने वाले हो सर 20 डिवाइडेड बाय 100 इंटू में 100, दैट इज अ 20%। इस बात से प्रूफ हो जाता है जो कंट्रीब्यूशन होता है, जो कंट्रीब्यूशन होता है कहीं ना कहीं अगर 100 मान के चलें तो वही pvr रेशो भी बन जाता है, वही pvr रेशो भी बन जाता है। यहाँ पे बोला इसने कंट्रीब्यूशन सर हमारा कितना है, 20 रुपए। कहीं भी दूर दूर तक क्वेश्चन में ये बात नहीं पता कि सर सेल्स कितने का, तो मान लेते हैं सेल्स 100 रुपए का रहा होगा, एक एग्जाम्पल अजम्पशन। अगर आपने माना सर सेल्स 100 रुपए का रहा होगा तो वेरी वेरी सिंपल, अगर आपने माना सेल्स 100 रुपए का रहा होगा तो कंट्रीब्यूशन यानी pvr रेशो जो निकल गया वो निकल गया 20%। तो सर फॉर्मूला लग जाएगा हमारा margin of safety is equal to 20% का मतलब एक नोट देना पड़ेगा अजम्पशन, ये तो बेसिक बेसिक सी चीजें हैं। तो हमारा प्रॉफिट 15,000 डिवाइडेड बाय जो हमारा वो वाला केस है वही फॉर्मूला लगा रहा हूँ, डिवाइडेड बाय, डिवाइड किससे करें सर, डिवाइड कर दो 20 इंटू में 100, तो ये क्या आ जाएगा हमारा पाँच सेवेंटी फाइव थाउजेंड। लो जी लो, इसको भी हम पूरे ब्रैकेट में हर क्वेश्चन के केसेस को कर देते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो, जितना कर पाएंगे कर देंगे। चलिए छोड़िए हटाइए, समझ में आ जाएगा आपको। एक ही डिस्प्ले पे कोशिश रहती है कि हम आपको सारी चीज़ें दिखा दिया जाए, और ये रहा आपके सामने और एक डिस्प्ले पे सारी चीज़ें। कोई डाउट इसमें नहीं ना? तो बहुत अच्छे से आप समझ सकते हैं, मार्जिन ऑफ सेफ्टी का टॉपिक चल रहा है, तो फटाफट से आप इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आएंगे अगले क्वेश्चन पे, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन करेंगे। ओके, दिख नहीं रहा आपको? ठीक है दिखाते हैं। Now is it okay? Yes, ठीक है, तो फटाफट नोट करिए, इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।